Hello friend, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में नमक सत्याग्रह के बारे में जानेंगे। So let us start. नमक सत्याग्रह Mahatma Gandhi द्वारा चलाए गए प्रमुख आंदोलनों में से एक था। 12 मार्च 1930 में Bapu ने Ahmedabad के पास स्थित Sabarmati Ashram से दांडी गांव तक 24 दिनों का पैदल मार्च निकाला था। उन्होंने ये मार्च नमक पर British Raj के एकाधिकार के खिलाफ निकाला था। अहिंसा के साथ शुरू हुआ ये मार्च British Raj के खिलाफ बगावत का बिगुल बनकर उभरा था। उस दौर में ब्रिटिश हुकूमत ने चाय, कपड़ा, यहाँ तक कि नमक जैसी चीज़ों पर अपना एकाधिकार स्थापित कर रखा था। उस समय भारतीयों को नमक बनाने का अधिकार नहीं था। हमारे पूर्वजों को England से आने वाले नमक के लिए कई गुना ज़्यादा पैसे देने होते थे। Bapu के इस Satyagraha को दांडी मार्च के नाम से जाना गया। जब Gandhiji ने इस आंदोलन को लेकर सहयोगियों को अपनी योजना बताई तो उनके सहयोगी भी पूरी तरह असहमत थे। सभी का कहना था कि आखिरकार Satyagraha के लिए नमक ही क्यों? कई नेताओं का मानना था कि नमक कर का मुद्दा उतना महत्वपूर्ण नहीं है और इसकी वजह से अधिक महत्वपूर्ण मुद्दे जैसे पूर्ण स्वराज से लोगों का ध्यान भटक जाएगा। लेकिन उनकी आशंकाएं तब समाप्त हो गईं जब आम लोगों द्वारा जगह-जगह दांडी मार्च का स्वागत किया गया। नमक Gandhiji के लिए बड़ा प्रतीक सिद्ध हुआ, क्योंकि नमक मानव के भोजन का महत्वपूर्ण और आधारभूत हिस्सा है। इसलिए नमक कर के मुद्दे को उठाकर Gandhiji ने हुकूमत की निर्दयता को उजागर कर दिया था। दांडी मार्च करने वाले लोगों के हाथ में एक भी तख्ती या झंडा तक नहीं था। यह मार्च लोगों को जागरूक करने एक सशक्त माध्यम बना। Gandhiji की इस यात्रा को प्रेस का भी बड़ा कवरेज मिला, जिसने पूरे देश में आज़ादी की लहर उठा दी थी। इस Satyagraha ने अंग्रेजी सरकार को हिलाकर रख दिया था और दुनिया में उत्सुकता जगा दी थी। Gandhiji के बाद पूरे देश में लोगों ने नमक बनाना शुरू कर दिया था। इस दौरान Gandhiji की गिरफ्तारी ने लोगों को सड़कों पर उतरने को मजबूर कर दिया था। इसके बाद आने वाले महीनों में जमकर गिरफ्तारी की गई थी।
भारतीय समुद्री तटों पर नमक आसानी से बनाया जा सकता था, लेकिन किसी भी भारतीय को नमक बनाने की इजाज़त नहीं थी। इस मुद्दे ने पूरे देश में जाति, राज्य, नस्ल और भाषा की सभी दीवारें तोड़ दी थी। यह उन भारतीय महिलाओं के लिए भी एक शक्तिशाली मुद्दा था जो अपने परिवार का पेट भरने के लिए संघर्ष कर रही थीं। Gandhiji के नेतृत्व में 240 मील लंबी यात्रा दांडी स्थित समुद्र किनारे पहुँची, जहाँ उन्होंने सार्वजनिक रूप से नमक बनाकर नमक कानून तोड़ा था। इस दौरान उन्होंने समुद्र किनारे से खिली धूप के बीच प्राकृतिक नमक उठाकर उसका क्रिस्टलीकरण कर नमक बनाया। उनके साथ उन्यासी अनुयायियों ने भी यात्रा की थी, जिनकी प्रगति देखकर भारतीयों ने अरब सागर के तट पर दांडी तक के रास्ते में उनका पूरा उत्साहवर्धन किया था। नमक कानून को तोड़ना इस बात का प्रतीक था कि भारतीय जनता अब ब्रिटिश कानूनों और ब्रिटिश शासन के अंतर्गत जीने के लिए तैयार नहीं। इसके बाद आंदोलन पूरे देश में तेज़ी से फैल गया। पूरे देश में नमक कानून तोड़े गए। फिर उसके बाद महाराष्ट्र, कर्नाटक और मध्य भारत में जंगल कानून तोड़े गए। तो ये थी नमक सत्याग्रह से जुड़ी कुछ प्रमुख बातें। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, subscribe and comment.